हेलो friends, आज के इस वीडियो में भिन्न का गुणा करना सीखेंगे और इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग बिल्कुल आसानी से और सेकेंडों में भिन्न का गुणा करना सीख जाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ क्या है, चार सवाल दिए हुए हैं और चारों सवालों को सॉल्व करना है, ठीक। तो पहला सवाल क्या है, एक पूर्णांक तीन बटा चार गुना दो पूर्णांक दो बटा तीन। तो पहले हम लोग इस क्वेश्चन को लेकर इसको आसानी से सॉल्व करते हैं, ठीक। तो यहाँ पहला क्वेश्चन ले लिए हैं, ठीक। यहाँ क्या है, एक पूर्णांक तीन बटा चार गुना दो पूर्णांक दो बटा तीन, ये क्या है, पूर्णांक में दिए हुआ है। पहले पूर्णांक को हम लोग क्या करेंगे, भिन्न में बदलेंगे, ठीक। तो पूर्णांक को भिन्न में बदलने के लिए क्या करते हैं, इस चार से इस एक में गुना करेंगे और जितना आएगा उसमें तीन जोड़ देंगे, ठीक। तो चार एकम चार हो जाएगा और तीन जोड़ेंगे तो चार तीन कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा, यानी ऊपर कितना आ गया, सात आ गया। और बटा के नीचे यानी हर में जो रहता है वही लिख देते हैं, ठीक। अब यहाँ गुना का चिन्ह है तो गुना का चिन्ह लगाएंगे। अब उसी तरह इसको भी पूर्णांक को भिन्न में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन में दो से गुना करेंगे, तीन दूना छः हो जाएगा और छः में दो को जोड़ देंगे तो छः और दो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, यानी ऊपर आठ आ गया और बटा के नीचे कितना है, तीन है, तो यहाँ तीन लिख देंगे, ठीक। तो यहाँ पूर्णांक में था और उसको हम लोग क्या किए, बिल्कुल आसानी से भिन्न में चेंज कर लिए, ठीक। अब भिन्न में चेंज करने के बाद इसको सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने के लिए यहाँ एक रूल्स होता है, ठीक। वो क्या है, जैसे इसको कैसे काटा जा सकता है, इसको इस तरह तिरछा काटा जा सकता है या इस तरह ऊपर नीचे काटा जा सकता है, ठीक। आमने सामने इसको नहीं काटा जाता है, ठीक। तो इसको चलिए काटते हैं। अब इसको कैसे काटा जा सकता है, पहले यहाँ चेक करेंगे। इस चार से इस आठ को काटा जा सकता है, ठीक। क्या होता है, चार दूना आठ होता है, चार एकम चार, चार दूना आठ हो गया। अब फिर अब फिर इसमें देखेंगे कि कोई कटने वाला है या नहीं। ये सात और तीन भी नहीं कट सकता है, ये दो और तीन भी नहीं कट सकता है। तो जब नहीं कटने वाला रहता है तो उसको क्या करते हैं, गुना कर देते हैं। वो भी गुना कैसे होता है, जैसे ऊपर वाला में ऊपर वाला से गुना होगा, नीचे वाला में नीचे वाला से गुना होगा, ठीक। तो सात में दो से गुना होगा, सात दूना चौदह हो जाएगा, ठीक। अब बटा है तो बटा देंगे, यहाँ एक में तीन से गुना होगा, तीन एकम कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक। तो चौदह बटा तीन यहाँ आ गया, यही इसका क्या हुआ, आंसर आ गया, ठीक। तो चलिए अब जो अगला प्रश्न था उसको भी बिल्कुल आसानी से हल करते हैं। तो यहाँ दूसरा प्रश्न ले लिए, ठीक। यहाँ क्या है, दो पूर्णांक दो बटा पाँच गुना दो पूर्णांक तीन बटा छः है। इसको भी पहले हम लोग भिन्न में चेंज करेंगे तब उसके बाद सॉल्व करेंगे, ठीक। तो चलिए पहले भिन्न में चेंज कर लेते हैं। भिन्न में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पाँच में इस दो से क्या करेंगे, गुना करेंगे तो पाँच दूना दस हो जाएगा और जो दस आया दस में दो को जोड़ देंगे, दस दो कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, यानी ऊपर बारह आ गया, बटा के नीचे पाँच है तो यहाँ पाँच लिखेंगे। अब यहाँ गुना का चिन्ह है, गुना का चिन्ह लगाएंगे। अब इसको चेंज करेंगे क्या हो जाएगा, छः दूना बारह, बारह और तीन जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, यानी ऊपर पंद्रह आ गया, बटा के नीचे छः है तो छः लिखेंगे, ठीक।
अब यहाँ भिन्न में आ गया, भिन्न में आने के बाद अब इसको सॉल्व करेंगे, देखेंगे कौन कौन कटने वाला है, ठीक। तो यहाँ पाँच एकम पाँच हो जाएगा, पाँच तिहाई पंद्रह, यानी पाँच ये पंद्रह को काट दिया तीन बार में, ठीक। अब यहाँ छः भी काट देगा इस बारह को, छः एकम छः, छः दूना बारह हो जाएगा, ठीक। अब इसमें देखेंगे कि कटने वाला है या नहीं, तो नीचे एक एक आ गया, ऊपर दो तीन है, तो इसमें अब कटने वाला कुछ नहीं है। तो क्या करते हैं, जब कटने वाला नहीं रहता है उसको गुना कर देते हैं। वो कैसे गुना होगा, ऊपर वाला में ऊपर वाला से गुना होगा, नीचे वाला में नीचे से गुना होगा। तो दो में जब तीन से गुना होगा कितना हो जाएगा, दो तिहाई छः हो जाएगा, ठीक। नीचे बटा के नीचे एक आ गया, तो बटा के नीचे एक जब रहता है उसका कोई वैल्यू नहीं रहता है, ठीक। तो छः जो आया यही इसका आंसर हो गया। तो चलिए अब अगला प्रश्न जो था तीन नंबर में उसको लेकर हल करते हैं। यहाँ क्या है, एक पूर्णांक एक बटा छः गुना चार पूर्णांक एक बटा तीन है। इसको भी पहले हम लोग भिन्न में चेंज करेंगे। भिन्न में चेंज करने के लिए उसी तरह करेंगे, छः में एक से गुना करेंगे तो छः हो जाएगा और छः में एक को जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, छः एक सात हो जाएगा। तो बटा के ऊपर कितना आ गया, सात आ गया, और बटा के नीचे छः है तो छः लिख देंगे, ठीक। उसके बाद गुना का चिन्ह है, गुना का चिन्ह लगाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे, इस तीन में चार से गुना करेंगे, तीन चौका बारह हो जाएगा, बारह एक तेरह हो जाएगा, तो ऊपर तेरह आ गया, बटा के नीचे तीन है तो तीन लिखेंगे, ठीक। अब इसमें देखेंगे कि कौन कौन कटने वाला है, ठीक। तो ये सात छः ये भी नहीं कट सकता है, तेरह ये तीन ये भी नहीं कट सकता है। अब ऐसे चेक करते हैं तो छः और तेरह ऐसे भी नहीं कटेगा, सात तीन ऐसे भी नहीं कटेगा। जब कटने वाला नहीं रहता है तो उसको क्या करते हैं, गुना कर देते हैं, ठीक। वो कैसे गुना होगा, जैसे सात में इस तेरह से गुना होगा, छः में इस तीन से गुना होगा, तो सात में जब तेरह से गुना होगा तो ऊपर लिखाएगा, छः में तीन से गुना होगा तो नीचे लिखाएगा। तो तेरह सते कितना होता है, इक्यानवे, तो इक्यानवे ऊपर है तो इक्यानवे ऊपर लिख देंगे। बटा के नीचे अब देखेंगे क्या होने वाला है, अब बटा के नीचे गुना करेंगे, छः में अब तीन से गुना होगा, छः तिहाई कितना होता है, अठारह होता है, तो यहाँ अठारह लिखेंगे, ठीक। यही इसका आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी इस टाइप से बिल्कुल आसानी से हल कर सकते हैं। अब जो चौथा नंबर में था उसको भी हल करके सीखते हैं। तो यहाँ चौथा प्रश्न भी ले लिए हैं, ठीक। यहाँ क्या है, दो पूर्णांक दो बटा आठ गुना दो पूर्णांक छः बटा नौ है। इसको भी पहले क्या करेंगे, भिन्न में चेंज करेंगे, ठीक। भिन्न में चेंज करने के लिए उसी तरह करेंगे, आठ में दो से गुना कर देंगे, आठ दूना सोलह हो जाएगा, सोलह दो अठारह, तो ऊपर अठारह हो जाएगा, बटा के नीचे आठ है तो यहाँ आठ लिखेंगे, ठीक। यहाँ गुना का चिन्ह है, गुना का चिन्ह लगाएंगे। अब उसके बाद यहाँ क्या है, दो पूर्णांक छः बटा नौ है, तो नौ में दो से गुना करेंगे कितना हो जाएगा, नौ दूना अठारह, और अठारह आया तो अठारह में छः को जोड़ देंगे तो अठारह छः कितना होता है, चौबीस होता है, तो चौबीस लिखेंगे ऊपर, बटा के नीचे नौ है तो नौ लिख देंगे, ठीक। अब इसी को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। अब चेक करेंगे कौन कौन कटने वाला है, तो ये जो आठ है ये चौबीस को क्या मरते में काट देगा, तीन बार में काट देगा, क्योंकि आठ कम आठ होगा, आठ तेरी चौबीस हो जाएगा, ठीक। अब ऐसे चेक करते हैं तो ये भी काट देगा, नौ एकम नौ हो जाएगा, नौ दूना अठारह हो जाएगा, ठीक। अब इसमें कुछ भी कटने वाला नहीं है क्योंकि नीचे एक एक आ गया है। अब इसी को क्या करेंगे, आगे सॉल्व करने के बाद क्या हो जाता है, ऊपर में ऊपर वाला से गुना होगा, नीचे में नीचे वाला से गुना होगा। तो ऊपर में जब ऊपर वाला से गुना होगा कितना हो जाएगा, दो तिहाई छः हो जाएगा, तो छः लिखेंगे। बटा के नीचे एक गुना एक है तो एक गुना एक एक ही आएगा, तो बटा के नीचे एक जो रहता है उसका कोई वैल्यू नहीं रहता है, ठीक। जो छः आया यही इसका आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी इसी टाइप से भिन्न का गुना बिल्कुल आसानी से हल कर सकते हैं। I hope कि इस वीडियो में आप लोग अच्छे से समझे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.